हलो एवरिवन, मेरा नाम आर्जू है और आज मैं आपको क्लास सेक्स्थ इंग्लिश का चैप्टर नम्बर नाइन डेजर्ट आनिमल्स के क्वेशन आंसर बताऊंगी तो हम शुरू करते हैं short answer type question से उसके बाद हम long answer type करेंगे तो first question क्या है, desert have a very thin population, why? तो desert आप सभी को पता ही होगा जो रेगिस्तान होता है, जैसे राजस्तान है उसको हम desert कहते हैं क्योंकि वो एक रेतिला प्रदेश है तो उसे बोलते हैं desert, तो इसमें पूछा जा रहा है कि desert जो होते हैं उसमें जो population, जो जन संख्या है वो comparatively बहुत कम क्यों होती है, तो answer देखिए deserts have a very little water and vegetation, there is greenery only around the water springs or oasis, some people don't prefer to live there तो रेगिस्तान में लोग कम रहना पसंद करते हैं क्योंकि वहाँ पर पाने की उपलबदी बहुत कम है और vegetation यानि की पेड़, पोधे और फसल बहुत कम उगती है क्योंकि वहाँ पर मिट्टी नहीं होती, वहाँ पर रेथ होता है जिसमें फसल नहीं उगाई जा सकती आपको वहाँ पेड़ पौधे उन जगाओं पे मिलेंगे जहाँ पे आपको कहीं पॉंड यानि की कोई भी पानी की नदी या कुछ भी आसपास देखने को मिलेगा, सिर्फ वहीं अधरवाईज वहाँ पर पानी की बहुत कम उपलब्दी है, जिसकी वज़ा से वहाँ पर बहुत कम लोग रहना पसंद करते हैं ठीक है? Second question देखो What are some of the notable features told about snake in the lesson? तो इस पार्ट में हमने सापो के बारे में उनके क्या क्या features होते हैं, उसके बारे में हमें क्या सिखा तो answer देखिए There are more than 2300 different kinds of snakes in the world Some are up to 11 meter long Not all are poisonous Most snakes lay eggs, but many of them give birth to their young तो इसमें क्या बूलना चाह रहे हैं? कि पूरे जो हमारा world है, पूरे world में सापो की 2300 संख्या है मतलब उनके संख्या मतलब अलग-अलग species की Total साप की नहीं, साप तो बहुत सारे हैं लेकिन 2300 प्रकार के साप हमारी जो world में पाए जाते हैं तो कुछ तो इतने लंबी होते हैं कि उनकी जो length होते हैं लंबाई होती है, वो 11 मीटर तक भी होती है सारे साप जहरीले नहीं होते, कुछ साप जहरीले होते हैं कुछ साप नहीं होते Also, few of them lay eggs यानि की कुछ साप अंडे देते हैं जबकि कुछ साप सीधा ही बच्चों को पैदा करते हैं Where are rattlesnakes found? तो rattlesnake जो है बच्चों rattlesnake एक प्रकार की species है उसकी सापों की तो इसमें पूछा जा रहा है कि rattlesnake कहां पाए जाते हैं जो rattlesnake है वो American continent में पाए जाते हैं ये एक continent का नाम है American आप सभी ने सुना भी होगा They feed on mice and rats याने की वो अपने खाने में चूहों को खाते हैं ठीक है? अब अगला हम देखेंगे fourth question What does the author tell about mongoses? तो mongoses आप सभी ने नेवले जरूर देखे होंगे तो mongoses नेवले को ही बोलते हैं बच्चों mongos are very amusing animal to watch they are a common sight in Africa mongos जो होते हैं वो आफरीका में पाये जाते हैं they eat beetles and other small creatures beetles जो होती हैं वो उनको खाते हैं they themselves are eaten by hawks, eagles and large snakes लेकिन जो mongos हैं उनको कौन खा लेता है? hawks यानि कि आपके जो चील वगारा होते हैं चील, बाज और जो बड़े-बड़े साप होते हैं वो mongos को खा लेते हैं लेकिन जो mongos होता है वो जो छोटे साप हो है जो छोटे साप हैं उनको भी अपना शिकार बनाता है अब फिफ्थ क्वेशन देखो तो इस लेसन में आपने कैमल्स के बारे में क्या जाना? ठीक है? कैमल्स लिव मेंली इन डेजर्ट आप सभी ने सुना ही होगा कि जो जो कैमल होती है, उन्ट होती है वो जादतर डेजर्ट में रहती है अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो रेगिस्तान होता है, जो डेजर्ट होता है उसमें पानी की बहुत कमी होती है तो जो कैमल होता है ना वो अपने अंदर ही 30 गैलन्स गैलन्स एक मेजरिंग यूनिट होती है तो उसमें हम कुछ भी मेजर कर सकते है कोई भी कॉंटिटी जैसे की वाटर की किसी भी लिक्विड की तो 30 गैलन्स ओफ वाटर वो लोग अपने अंदर ही स्टोर कर लेते हैं विदिन 10 मिनिट्स के अंदर-अंदर देकें स्टोर 30 गैलन्स ओफ वाटर और जब भी उनको प्यास लगती है वो उस पानी को वापस लाके उसको पी लेते हैं तो उनके अंदर एक स्टोरिज कापैसिटी होती है तो इसलिए ये जो उन्ट होते हैं ये बहुत फायदेमंद होते हैं एक रेतीले स्थान पर जहां पर पानी की इतनी उपलबदी नहीं है अब आपने एक हम्प एक जो कैमल की शरीर पे एक हम्प होता है एक उचाई ऐसी होती है तो इस कहना चाहरा है कि कुछ कैमल में एक ही हम्प होता है और कुछ में दो होते हैं हम्प होता है वो उस में बुखट फैट होता है और उसको हम खाने में भी यूस करते हैं कुछ लोग कैमल की हम को खाने में भी यूस करते हैं ठीक है अब हम पढ़ेंगे long answer type questions तो first question How do you define or describe a dessert? Name some common dessert animals how do they survive तो अभी क्या first question क्या पुछ है how do you define or describe a desert मतलब आप desert को कैसे explain करेंगे what is desert then name some common desert animals कुछ desert animals के नाम बताईए और वो वहाँ पर कैसे survive करते हैं कैसे जीते हैं उसका explanation कीजिए तो हम answer से start करेंगे a desert is a very hot and dry place that goes without rain in even for years तो इसमें क्या बोल रिजर्ट होता है वो बहुत ही गरम और सूखी जगा है क्योंकि वहाँ पाने के उपलबदी तो होती नहीं है तो वहाँ बहुत ही सूखा पढ़ जाता है और वहाँ पे कहीं बार तो ऐसा होता है और वहाँ पे बहुत ही कम जो है वेजिटेशन यानि की पेड़ पहदे और फसल होती है there is neither water nor green री ना तो वहाँ पर पानी है ना ही वहाँ पर हरा भरा पेड़ है still some animals are found there लेकिन फिर भी desert में बहुत सारे जो है animals यानि की पशुपक्शी पाए जाते है for example gerbills, beetles, snakes, mongos and camels इन सभी के बारे मैं आपको उपर बता चुकी है these animals survive the harsh condition in their own way तो इन conditions को ये जो सूखा होना फिर वहाँ पर बहुत गर्मी होना बहुत ड्राइ होना इन सब conditions को वो खुद ही handle करते है some live in burrows अब जैसे आपने कभी देखा अब जैसे सापका आपने बिल देखा हो कभी तो वो एक hole बना लेते हैं अपना बना लेते हैं तो वही बताना चाहरा है कि कुछ जो animals है वो अपने बरो बना लेते हैं और अंदर चले जाते हैं camels have winter coats to keep warm and shorter, tidier coats to keep cool in summer तो ठीक है camels के जो winter coats भी होते हैं जो की बहुत गरम होते हैं और tidier coats होते हैं जो उनको थंडा रखने में मदद करते हैं अब second question देखो what information about snakes do you get in the lesson dessert animals तो आपको snakes के बारे में जो अभी हमने short answer में भी पढ़ा था नहीं है हम long answer कर रहे हैं तो इसमें पुछे जा रहा है कि इस lesson में हमें snakes के बारे में क्या information gain होती है तो answer देखिए there are more than 2300 different kinds of snakes around the world some are harmless, others very poisonous तो इसमें क्या बोल रही है मैं आपको औरेड़ी बता भी चुकी हूँ बढ़ दुबारा बताती हूँ कि पूरे world में 2300, 2300 species different type के जो साप है वो पाए जाते हैं उन में से कुछ नुकसान दायक नहीं होते क्योंकि वो poisonous नहीं होते लेकिन कुछ उसमें बहुत सहरी ले भी होते हैं कुछ अंडे देते हैं और कुछ सीधा ही छोटे-छोटे सापों को जनम देते हैं देखो लिखा भी हो है some lay eggs while others give birth to the young one the rattler lives in the day and rocky deserts of America the rattler जो है वो lives in a day and rocky deserts of America large pythons can go without eating for a year or more तो python एक animal का नाम है जो कि बिना खाये एक साल तक भी रहे सकता है mongos जिसके बारे मैंने बताया था are famous for their skill in killing snakes वो क्यों famous है क्योंकि वो जो snakes होते चोटे वाले क्योंकि बड़े जादा बड़े को वो attack नहीं कर सकता है क्योंकि वो उसी के उपर हमला कर देते हैं तो उसका skill क्या है जो छोटे साप जो होते हैं उन पर हमला करना और उनको खा लेना a camel can drink up to 30 gallons of water in just 10 minutes it eat plants, it hums to fast food तो जो camel होता है वो 30 gallons of water को store करता है पी लेता है 10 minutes के अंदर अंदर वो जो है पेड़ पौदे खा लेता है camel और जो उसका hump होता है उसमें उसका food store होता है ठीक है third question देखो what are some of the particular habits of mongos and the camels तो इसमें बोला है कि जो mongos हैं जिनके बार में हमने पढ़ा है जो साप को पकड़ने में और खाने की skill में माहिर है उसके बारे में और camels जो की 30 gallons of water को store कर लेती है उनके बारे में हमें उनकी habits के बारे में लिखना है तो क्या answer पढ़िए mongos like to hunt together जो mongos होते हैं वो एक चुंड में हमला करना पसंद करते हैं but they are afraid of their enemies like hawks, eagles and snakes but वो अपने जो उनके दुश्मन है यानि की बाज और जो चील है या फिर जो बड़े साप हैं उनसे उनको डर भी लगता है they warn others of the danger by their peculiar calling अगर उन्हें ऐसा आभाज होता है कि आगे कुछ danger आ रहा है तो वो एक code, I mean एक voice create करते हैं जिससे कि उनके पूरे जुंड को पता चल जाता है कि यहाँ पर danger है और उनको अपने आपको safe करने की जरूरत है उसके बाद they are famous for killing snakes वो सापो को मारने के लिए famous है camels were taken as pets long, long ago जो camels हैं उनको as a pet जैसे हम dogs को पालते हैं या फिर cats को पालते हैं वैसे camels को भी pets की तरह देखा जाता था they have long or short coats to keep them warm or cool उनका जो coat है वो long भी होता है और short भी होता है उनको गरम या फिर थंडा रखने के लिए a camel can drink up to 30 gallons of water at a time ये आप सभी को पता ही है it's hump's single or double store food that is used as food और उनके hump में उनका जो food है वो store हो जाता है they are adapted to desert life वो जो desert में जो रेगिस्तान की जो जिंदगी है जहांपे पाने की और पेड़ पॉदर की बहुत कमी है वहां पे उस life से वो लोग भली भाती परिचित हैं और वो उस life में adjust हो चुके हैं they know how to live there तो ये हो गए हमारे questions chapter number 9 के desert animal और मिलते हैं हमारे अगली वीडियो में till then bye bye